आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने Question की फोटो खीचो उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सिलीशन पाओ डाउनलोड नाओ Question में यहाँ पे हमसे पूछ रहा है कि environmental factors बताईए जो की characterize करते है habitat को ecosystem के तो अब environment के अंदर हमारे क्या-क्या present होगे living, non-living सब present होगे अब उन में से ecosystem के habitat को कौन-कौन characterize करता है वो हमें बताना है तो शुरू करते हैं ecosystem से ecosystem लिखते ही माइन में आता है कि यह basically एक biological system है biological system है जिसके अंदर क्या हो रहा है जिसके अंदर जो हमारे living organisms है living organisms है यह मतलब यह biological system बना कैसे है interactions से बना है और यह जो interaction मैं कह रही हूँ यह interactions कौनसी interactions है वो interactions जो हो रही है living organisms के within मतलब इनके आपस में भी interaction हो रही है और और कहां हो रही है इन organisms की interaction इनके environment के सार ठीक है अब जो यह living organism है यह living है तो इसलिए मैं इनको कह देती हूँ biotic component ecosystem का ठीक है इनके अंदर क्या-क्या include कर सकती हूँ मैं इनके अंदर include हो सकते हैं हमारे plants इसके साथ साथ हमारे animals और animals के अलावा हमारे यहाँ पे include हो सकते हैं microbes, etc. चीक है यह सब यहाँ पे include हो सकते हैं अब जब मैं बात करते हूँ environment की तो environment के अंदर abiotic factors आते हैं जो की non living है बेसिकली और इनके अंदर क्या-क्या include हो सकते हैं हमारा air, water, sunlight, etc. ऐसी चीज़ें तो अब यहाँ पे क्या होता है ecosystem के अंदर जो fundamental source energy का सभी ecosystem का वो basically sun से आती हुई sunlight है radiant energy ठीक है अब इस energy को मैं क्यों कह रही हूँ क्योंकि इस energy को ही use करकर जो हमारे autotrophs है plants में यह क्या करते हैं यह इनको use करकर हम energy को use करकर यह क्या करते हैं store करते हैं अपना food बनाकर simple carbohydrates के अंदर ठीक है और फिर जादा complex organic compounds बनते हैं उससे ठीक है तो energy का flow जो है वो पूरे ecosystem के तुरू nutrient की movement कर रहा है ठीक है ecosystem के within तो अब इसके साथ साथ क्या होता है फिर decomposers आते हैं वो भी बहुत अच्छा रोल प्ले करते हैं इन सब cycles के अंदर जिसमें nutrient जो है वो soil water air यहां से वापस आते हैं और फिर वापस इनके अंदर ही वापस चले जाते हैं ठीक है तो इस तरह से एक साइकल बनी हुए एक सिस्टम बना हुआ है जो की ecosystem है तो अब यह system जो है यह चेरेक्टराइज किससे हो रहा है बायोटिक और अबायोटिक दोनों ही फैक्टर से होगा तो यहां पर अगर मैं बात करती हूं option 1 abiotic component option 2 biotic component तो यानि कि यहां पर option 1 और 2 दोनों ही सही है तो option 3 हमारा correct answer हो जाएगा प्लासिक स्टिट्वल से लेके need IIT जेही means और advance के लेवल तक 10 मिलियन से जादा students का भरोसा आज ही डाउनलोड करें डाउटनेट आप या whatsapp कीजिए अपने doubts 8400 चार्सो पर